हेलो एवरीवन, आपका स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल Anjali cooking में। आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ ओरियो बिस्किट का केक। इसका हमने शॉर्ट्स वीडियो एक जनवरी को ही हमने अपलोड कर दिया था। उस टाइम हमने लॉन्ग वीडियो अपलोड नहीं किया था, शॉर्ट्स ही किया था। तो फ्रेंड्स, इसको बनाना बहुत ही आसान है और बहुत ही स्पंजी बनता है और इसका केक इजीली मार्केट में मिलता भी है। तो मार्केट से ख़रीद कर खाने के बजाय आप घर पे बनाएं, कम खर्चे में बहुत ही बढ़िया केक बनेगा और पूरे फैमिली को खिला सकते हैं। मैंने बिस्किट का ही बनाया, छः से सात पैकेट लगा है और एकदम बढ़िया केक बना था, एकदम स्पंजी बना था। यकीन नहीं है तो आप देख भी लीजिए कितना बढ़िया और एकदम सॉफ्ट बना हुआ है। जाली भी इसमें एकदम अच्छा से आया हुआ था। तो यहाँ पे हमने लगभग छः से सात पैकेट लिया था बिस्किट का। तो अब हम क्या करेंगे, ये जो इसमें क्रीम होता है ना बिस्किट का, उसको हम अलग कर लेंगे। तो क्रीम का भी हमें ज़रूरत है, तो बाहर से क्रीम लगाने के बजाय, यानी कि व्हिप्ड क्रीम लगाने के बजाय हम बिस्किट का ही क्रीम लगा लेंगे, इससे भी हमारा काम चल जाएगा। क्योंकि व्हिप्ड मशीन, व्हिप्ड क्रीम के लिए तो व्हिप्ड मशीन होना चाहिए, बीटर होना चाहिए अच्छे से क्रीम को बीट करने के लिए। तो क्रीम को अच्छे से बीट करने के लिए तो व्हिप्ड मशीन होना चाहिए। तो उससे अच्छा है कि हम बिस्किट का क्रीम बनाएं और बिस्किट का यानी कि जो क्रीम बचा, क्रीम लगा हुआ रहता है ना बिस्किट के बीच में, तो उस क्रीम को हम केक में यूज करेंगे। तो ये देखिए सारे क्रीम को हमने निकाल लिया है बिस्किट से और इसमें जो बचा खुचा होगा उसको भी हम एक बार चेक कर लेते हैं। तो ये देखिए कोई भी नहीं बचा है बिस्किट, हमने सारे बिस्किट से क्रीम निकाल लिया है। तो क्रीम को अभी हम साइड में हटा देंगे, इसका भी हमें ज़रूरत है। और अभी हम क्या करेंगे, बिस्किट को रफली चॉप करके इसको हम पीस कर इसका हम फाइन पाउडर तैयार कर लेंगे। और इसका पाउडर ऐसा लगेगा ना जैसे कि कोको पाउडर है। अगर आप नहीं खरीदे होंगे ना तो एक बार कोको पाउडर खरीद कर देख लीजिएगा, एकदम बिस्किट का पाउडर और कोको पाउडर एकदम एक जैसा ही होता है, कलर भी सेम होता है, टेस्ट भी सेम और केक भी बढ़िया बनता है, एकदम जैसे कोको पाउडर का बनता है ना एकदम वैसे ही बनेगा। तो हमने बिस्किट को रफली चॉप करके जार में डाल दिया है। इसको हम पीस कर इसका हम फाइन पाउडर तैयार कर लेंगे। तो ये लीजिए हमने आधा बिस्किट डाला है, दो बार में मैं पीस रही हूँ क्योंकि हमारा जो जार है छोटा है तो दो बार में मैं पीसूँगी। तो ये देखिए, देख रहे हैं ना, बिस्किट का कलर एकदम कोको पाउडर जैसा आया है। कोको पाउडर भी मैं आपको दिखाऊंगी बाद में, जब हम क्रीम बनाएंगे ना उस टाइम मैं आपको दिखा दूंगी, दोनों का कलर सेम रहेगा। तो हमने ऐसे ही करके सारे बिस्किट को पीस लिया और इसका पाउडर हमने बनाकर तैयार कर लिया है। देख रहे हैं ना, एकदम बढ़िया, एकदम महीन पिसा हुआ है, एक भी लम्स नहीं है। ये देखिए, देख रहे हैं, एकदम जैसे मैदा होता है ना, वैसे ही इसका पाउडर भी बनता है। तो अब हम इसका बैटर तैयार कर लेंगे। इसमें हमें कोई बेकिंग पाउडर, बेकिंग सोडा, शक्कर कुछ भी नहीं डालना है। बस हमने यहाँ पे हल्का सा गर्म दूध लिया है, यानी कि उंगली सहने लायक हमने दूध लिया है। आप रूम टेम्परेचर का भी दूध ले सकते हैं, पर मैंने दूध को फ्रिज में रखा था, इसीलिए हमने हल्का सा गर्म कर लिया है। और इसको अब हम थोड़ा थोड़ा दूध को डालेंगे और इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो ये देखिए हमारा जो बैटर है अभी भी गाढ़ा है, तो मैं इसमें थोड़ा सा और दूध ऐड करूँगी, बिल्कुल थोड़ा सा ऐड करना है। ये देखिए थोड़ा सा हमने ऐड किया है और इसे अब हम अच्छे से मिक्स करेंगे। जब हम इसको अच्छे से मिक्स करेंगे ना, अच्छे से बीट करेंगे, तो इसका कलर एकदम लाइट कलर आ जाएगा और एकदम क्रीम जैसा, इसका टेक्सचर जो है ना एकदम क्रीम जैसा बनेगा। तो ये देखिए हमने इसको मिक्स कर लिया, पर दूध अभी भी इसमें कम लग रहा है, यानी कि हमारा जो बैटर है ना थोड़ा सा गाढ़ा लग रहा है। तो मैंने इसमें दो से तीन चम्मच दूध और ऐड कर दिया है। इसे अब हम फिर से मिक्स करेंगे। और ये लीजिए फ्रेंड्स हमने मिक्स कर दिया और देख रहे हैं ना कलर भी इसका चेंज हो गया है, एकदम लाइट कलर आ गया है। वाह एकदम बढ़िया है। पर अभी भी ये गाढ़ा लग रहा है, तो मैं इसमें अभी दूध नहीं डालूंगी, बाद में डालूंगी। इससे पहले हम कर लेते हैं एक ज़रूरी काम। पर इसका थिकनेस देखिए, थिकनेस थोड़ा सा गाढ़ा है, पर लाइट इसका एकदम बढ़िया कलर आया है, देख रहे हैं ना। तो एक ज़रूरी काम कर लेते हैं हम। तो यहाँ पे हमने लिया है केक टिन। कोई ज़रूरी नहीं है केक टिन लेना है, आप कोई सा भी एल्यूमिनियम वाला कोई सा भी बर्तन ले सकते हैं। तो यहाँ पे हमने केक टिन लिया है। केक टिन में हम पहले ऑयल लगा कर ग्रीस कर लेंगे और उसके बाद में ये जो हमने पेपर लिया है ना, बच्चों की स्कूल वाली है, आप कोई सा भी पेपर ले सकते हैं, बटर पेपर भी ले सकते हैं। अगर नहीं हो तो बच्चों की स्कूल वाली पेपर ले सकते हैं। तो उसमें हम क्या करेंगे, पेपर पे भी हम थोड़ा सा ऑयल लगा लेंगे। और यहाँ पे मैंने डाला है लगभग एक चम्मच से थोड़ा सा कम रिफाइन ऑयल और इसको हम मिक्स कर लेंगे। और अब हम डालेंगे लगभग एक से दो चम्मच दूध, बस इससे ज़्यादा अब हम नहीं डालेंगे। और इसमें हम एक ख़ास इंग्रेडिएंट्स और डालेंगे जिससे हमारा केक एकदम मार्केट से भी बढ़िया बनेगा। तो इसे हम पहले कर लेते हैं मिक्स, अच्छे से करेंगे। इसमें हाथों की एक्सरसाइज करना भी ज़रूरी है, इससे हमारा हाथ की एक्सरसाइज भी हो जाएगा और केक भी हमारा बढ़िया बनेगा, टाइम की बचत भी होगी। तो ये लीजिए हमने यहाँ पे एक इनो लिया है, तो पूरा पैकेट हम इसमें डाल देंगे। इससे क्या होगा कि हमारा जो केक बनेगा ना एकदम स्पॉन्जी और एकदम जालीदार, कम खर्चे में आपका केक बन के तैयार हो जाएगा। और अगर आप मैदे का बना रहे हैं तो उसमें आपको बेकिंग सोडा भी डालना पड़ेगा, इनो भी डालना, बेकिंग पाउडर भी डालना पड़ेगा, मिल्क पाउडर भी, शक्कर भी, बहुत सारी चीज़ें उसमें डालनी पड़ती है। पर इसमें क्या है कि इसमें सिर्फ आपको बिस्किट लाना है और एक इनो का पैकेट, बस, इसमें शक्कर भी नहीं डालना है। और इनो डालने के बाद में हम क्या करेंगे, थोड़ा सा इनो के ऊपर हम दूध डाल देंगे और दूध डालकर इसको हम एक ही डायरेक्शन में मिक्स करेंगे। एक ही डायरेक्शन में इसको मिक्स करना है। और ये लीजिए, हमने इसको मिक्स कर दिया है। और मिक्स करने से पहले, इनो डालने से पहले आपको साइड में पानी भी रख देना है और जिसमें आप केक को बेक करेंगे, यानी कि सेट करेंगे ना, उस केक टिन को आपको अच्छे से सेट करके, यानी कि ग्रीस करके भी रख लेना है। तो हमने सारे काम पहले ही कर लिया है। केक टिन को भी हमने पहले ही ग्रीस कर लिया है और पानी भी हमने रख दिया है साइड में बॉईल होने के लिए। अगर आप चाहे तो ओवन में भी बना सकते हैं तो ओवन को पहले आप पाँच मिनट पहले आप उसको प्री हीट कर दीजिए और उसके बाद में ओवन में बना लीजिए। पर क्या है ना कि ओवन सबके पास में अवेलेबल नहीं होता है तो मैंने यहाँ पे गैस का यूज़ किया है। तो देखिए पानी हमारा अच्छे से उबल चुका है तो इसमें मैं डाल दे रही हूँ ये केक टिन और इसको अब हम ढक देंगे। और यहाँ से देखिए थोड़ा सा एयर निकल रहा है ना तो उसमें मैं ये कागज़ लगा दे रही हूँ कि एयर इसमें से बिल्कुल भी ना निकले। और केक को हम लगभग पंद्रह से बीस मिनट के लिए हम बेक होने के लिए मीडियम फ्लेम पे छोड़ देंगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स, लगभग दस से पंद्रह मिनट हो गया है। तो एक बार हम इसको चेक कर लेते हैं कि हमारा जो केक है कैसा बना है, स्पंजी बना है कि नहीं बना है। तो इस पे का ढक्कन हम हटा लेते हैं। बीच में हमने एक बार भी चेक नहीं किया है। तो ये देखिए, केक भी हमारा बहुत ही अच्छे से फुला है, एकदम सॉफ्ट, एकदम स्पंजी है। तो मैं एक बार इसको चेक कर लेती हूँ। तो ये देखिए, देख रहे ना, हमारा जो चाकू एकदम साफ है। ये देखिए, साइड से भी एक बार चेक कर लेते हैं, वाह एकदम एकदम साफ है। और ये बीच में हल्का सा मेरे को लग रहा है कि गीला है, तो एक बार वहाँ पे हम चेक कर लेते हैं। तो ये देखिए, थोड़ा सा गीला है, तो इसको हम दो से तीन मिनट तक और बेक करेंगे, यानी कि लगभग केक को हमें बेक करने में बीस मिनट ही लगा है। तो एक बार हम फिर से चेक कर लेते हैं कि केक हमारा अच्छे से बीच में से बेक हुआ है कि नहीं हुआ है। तो ये देखिए फ्रेंड्स, हमारा एकदम चाकू साफ था। तो देख रहे हैं ना, केक हमारा एकदम अच्छे से बेक हो गया है। तो मैं इस स्टेज पे गैस करूँगी बंद और इसको अब हम रूम टेम्परेचर में ठंडा होने के लिए रख देंगे। तो इसे हम एक कपड़े से ढक कर रख देंगे या फिर आप बर्तन से ढक कर रख सकते हैं। तो लगभग इसको मैं रखूँगी पाँच मिनट, क्योंकि हमारा जो केक है ना किनारे से पूरा एकदम अच्छे से छोड़ चुका है, तो इसको मोल्ड डीमोल्ड करने में ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा। तो मैंने पाँच मिनट के लिए रख दिया है केक को ठंडा होने के लिए। और जब तक केक ठंडा होगा ना, तब तक हम क्रीम को अच्छे से सेट कर लेंगे, यानी कि अच्छे से बना लेंगे। तो यहाँ पे जो बिस्किट वाला क्रीम था ना, उसी को हमने यूज किया है। इसमें मैं हमने डाला है लगभग एक से दो चम्मच दूध। रूम टेम्परेचर में का दूध डाला है हमने, फ्रिज का नहीं डालना है, ठंडा दूध बिल्कुल भी यूज नहीं करना है। और इसको हम अच्छे से बीट कर लेंगे। ये देखिए क्रीम हमारा बन के रेडी हो गया है। तो अभी हम इसको साइड में हटा देंगे और एक और क्रीम बनाएंगे हम।
केक के ऊपर से हम डेकोरेशन करने के लिए, उसका लेयर लगाने के लिए। तो यहाँ पे हमने लिया है चॉकलेट सिरप। चॉकलेट सिरप तो बहुत ही पतला होता है, तो इसको अब हम गाढ़ा कैसे करें, केक पे कैसे लगाएंगे? केक पे अगर लगाएंगे चॉकलेट सिरप तो पूरा केक पे तो बिल्कुल भी नहीं टिकेगा। तो इसीलिए हमने यहाँ पे लिया है कोको पाउडर। तो ये देखिए बिस्किट जो हमने पीसा था ना, उसका कलर और इसका कलर सेम लग रहा है ना। इससे क्या होगा ना, कोको पाउडर से हमारा जो चॉकलेट पाउडर यानी चॉकलेट जो सिरप है ना, थोड़ा सा गाढ़ा हो जाएगा। तो हमने यहाँ पे एक से दो चम्मच दूध भी डाल दिया है, टेस्ट के लिए डाला है, कोई ज़रूरी नहीं है कि इसमें दूध डालना है। और एक बात, अगर आपके पास में कोको पाउडर नहीं है तो आप बिस्किट पीस कर भी उसका क्रीम बना सकते हो। चॉकलेट सिरप नहीं भी डालोगे तो भी चलेगा, बिस्किट का क्रीम बनाकर भी उससे गार्निश कर सकते हो। और इसमें भी चाहे ना चॉकलेट सिरप में तो बिस्किट पीस कर उसका पाउडर आप चॉकलेट सिरप में डालकर भी क्रीम बना सकते हैं। बहुत सारे ऑप्शन है क्रीम बनाने का, या फिर आप कोको पाउडर का इसे बना सकते हैं, लेकिन उससे थोड़ा सा टेस्ट जो है ना क्रीम का थोड़ा सा अलग आएगा कोको पाउडर का। और चॉकलेट या बिस्किट का बना रहे हैं ना तो बहुत ही बढ़िया टेस्ट आएगा। तो ये लीजिए फ्रेंड्स, हमारा जो क्रीम था चॉकलेट का वो भी बन के तैयार हो गया है। और यहाँ पे हमारा जो केक है ना वो भी अच्छे से ठंडा हो गया है। तो इसको अब हम डीमोल्ड करेंगे। तो पहले हम चाकू से इसको हम पहले स्क्रैच कर लेते हैं चारों तरफ से, और अब हम इसको डीमोल्ड करेंगे। तो ये हमारे घर में केक आया हुआ था, लगभग तीन चार दिन पहले ही आया हुआ था, तो उसी का ये हमने खड्डा रख लिया है। तो ये देखिए फ्रेंड्स, देख रहे हैं ना, अभी ये जो कागज़ है इसको अब हम निकाल लेते हैं। वाह, बहुत ही बढ़िया जाली आया हुआ है, एकदम लग रहा है कि मार्केट का है। तो अब हम केक को पलट लेंगे, सीधा कर लेंगे और एकदम स्पंजी बना हुआ है। देखिए एकदम स्पंजी और एकदम हल्का, हाथ में उठाने से पता ही नहीं चल रहा है कि हाथ में हमने कुछ भी कुछ लिया है, इतना हल्का बना हुआ है। तो अब हम क्या करेंगे, केक को दो भागों में हम डिवाइड कर देंगे। तो यहाँ पे हमने धागा लिए, धागा से करेंगे हम। चाकू से अगर आप कर सकते हैं पूरा बराबर में तो कर लीजिएगा, अगर नहीं हो रहा है तो आप धागे से कर लीजिएगा। धागे से तो एकदम इजीली हो ही जाएगा। तो ये देखिए हमने इसको दो भागों में कट कर लिया है धागे से। वाह, कितना बढ़िया इसमें जाली आया हुआ है। तो ऊपर वाला जो हिस्सा है उसको हम साइड में रख देंगे और इसमें हम डालेंगे थोड़ा सा शुगर सिरप। अगर आप शुगर सिरप नहीं भी डाल रहे हैं ना, इसमें सिर्फ आप नॉर्मल पानी ही डाल दीजिएगा, पूरा अच्छे से बराबर में डालना है। और वो जो दूसरा वाला हिस्सा है ना, उस पर भी हम शुगर सिरप डाल डाल देंगे। आप चाहे तो उस पर थोड़ा सा पानी भी डाल सकते हैं।
और ये जो क्रीम है ना बिस्किट का, उसको अब हम इस पे लगा देंगे केक के ऊपर। बीच में लगाएँगे, बहुत ही बढ़िया टेस्ट आएगा। अगर आपके पास में व्हिप्ड क्रीम है तो वो भी लगा सकते हैं। बस हमारे पास में ये बिस्किट वाला ही क्रीम था तो मैंने उतना ही का यूज़ किया, उससे हमने अलग कोई सा भी क्रीम नहीं लिया है। और इस पर से हम ये ऊपर का हिस्सा रख देंगे। और अब हम इसको ये चॉकलेट सिरप से हम इसको ऊपर से गार्निश कर देंगे। वाह, देख लीजिए कितना बढ़िया लग रहा है। देखिए कम खर्चे में बहुत ही बढ़िया केक बनकर तैयार हुआ है। और अभी तो इसको हम डेकोरेशन करेंगे तो और भी बढ़िया लगेगा। तो इसको हम थोड़ा सा स्प्रिंकल से गार्निश कर देंगे और ओरियो बिस्किट लगा देंगे। वाह, लग रहा है ना एकदम मार्केट जैसा। तो फ्रेंड्स टाइम भी कम लगा है, केक भी बढ़िया बना है। पहले मैंने इसको बनाकर एक बार प्रैक्टिस किया था केक कैसा बन रहा है, सही में अच्छा बनता है या नहीं बनता है। तो अच्छा बना तो मैंने सोचा कि चलो एक बार तो मैं इसका वीडियो बना के डाल ही दूँ। बहुत ही बढ़िया और एकदम कम टाइम में बनता है, कम खर्चे में एकदम टेस्टी केक, पूरा फैमिली इसका टेस्ट का मज़ा ले सकते हैं। बच्चों को तो बहुत ही पसंद आया था। तो मैंने केक को ना लगभग 10-15 मिनट के लिए रख दिया था फ्रिज में कि ऊपर का जो क्रीम है वो थोड़ा सा सेट हो जाए। तो क्रीम भी अच्छे से सेट हो गया है और काटने में पता चल रहा होगा ना केक हमारा कितना सॉफ्ट बना है। तो ये देखिए फ्रेंड्स, बहुत ही बढ़िया केक हमारा बना हुआ है। वाह, एकदम super soft बना हुआ है। मैं आपको ये फॉक चम्मच से भी काट के दिखा रही हूँ, कितना बढ़िया, कितना टेस्टी बना हुआ है। वो क्या है ना कि अगर आप शुगर सिरप इसमें नहीं डाल रहे हैं या फिर पानी नहीं डाल रहे हैं हल्का सा, तो आपका जो केक है वो सॉफ्ट नहीं बनेगा। मार्केट में केक जो मिलता है वो सॉफ्ट क्यों रहता है? इसीलिए तो रहता है क्योंकि उसमें शुगर सिरप शुगर सिरप या नहीं डालते हैं तो उसमें थोड़ा सा पानी डाल देते हैं एक दो चम्मच, इसीलिए केक सॉफ्ट रहता है और उनका केक जो है ना वो कभी ड्राई नहीं होता है। अगर आप नहीं डालेंगे ना इसमें शुगर सिरप और पानी तो आपका केक हंड्रेड परसेंट ड्राई हो जाएगा अंदर से भी। तो इसीलिए इसमें शुगर सिरप और पानी का यूज करते हैं। तो फ्रेंड्स आप भी एक बार बनाइए मेरे तरीके से, बहुत ही बढ़िया केक बनेगा और अपने पूरे फैमिली एंड फ्रेंड्स के साथ इंजॉय कीजिएगा। और मुझे कमेंट्स करके बताइएगा कि केक कैसा बना है, chocolate cake जैसा लग रहा है कि नहीं लग रहा है। तो फ्रेंड्स अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिएगा और बेल नोटिफिकेशन ऑन कर दीजिएगा ताकि हम जब भी वीडियो अपलोड करें तो उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे। और लाइक कमेंट्स एंड शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलिएगा और मुझे Instagram और Facebook पे फॉलो करना भी ना भूलिएगा। उसका लिंक हमने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है, आप देख लीजिएगा।
और यदि अगर आपको chocolate cake का रेसिपी चाहिए तो उसका भी लिंक हमने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है, आप देख लीजिएगा। और एक बात फ्रेंड्स, आप लोग मेरे वीडियो को देखते हैं लेकिन लाइक, कमेंट, शेयर या सब्सक्राइब बिल्कुल भी नहीं करते हैं, तो मैं आपको बता दूं ये बिल्कुल फ्री है, इसमें आपका एक रुपये भी नहीं लगने वाला है। तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए, अपने दोस्तों के पास शेयर कर दीजिए, इसमें आपका एक भी रुपये नहीं लगने वाला है। तो फ्रेंड्स, आप अपनी छोटी बहन की मदद कीजिएगा प्लीज़, मैं आपसे विनती करती हूँ। मिलते हैं हम आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।